Hello dear student, welcome to the physics with electronics PATHSHALA. आज के इस वीडियो में हम लोग BSc 1st Semester Chemistry के पेपर के Answer Key को देखेंगे, जिसका नाम है Fundamentals of Chemistry और जिसका कोड है CHE102, जो 11 जनवरी 2024 को गोरखपुर विश्वविद्यालय में संपन्न हुआ है। ओके, आप अपना पेपर निकाल लीजिए और Answer Key मैं बता रहा हूँ, ठीक, मतलब हर एक क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूँ, मैच करते हुए चलिए देखिए आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है। ओके, साथ ही साथ अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ये चैनल आपको छठे सेमेस्टर तक काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। ठीक, इस पर फिजिक्स के भी एमसीक्यू अवेलेबल हैं। अभी आपका फिजिक्स का जो पेपर है 16 जनवरी को है, तो आप फिजिक्स के एमसीक्यू को पढ़कर अपने पेपर की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। साथ ही साथ अभी फिजिक्स के एक दो मॉडल पेपर भी आपको दिए जाएंगे, जिसको आप देखकर अपनी तैयारी को और अच्छे से भी कर सकते हैं। ओके, अब देखिए अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है उसका जो ऑप्शन नंबर ए है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। फिर सेकंड नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो सेकंड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। ठीक, थर्ड नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो थर्ड नंबर क्वेश्चन का भी ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट होगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा। ओके, अब अगर हम फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर सिक्स नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो सिक्स नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर सेवन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो सेवन नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर एट्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो एट्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट होगा। फिर अगर नाइन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो नाइन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर टेन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो टेन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट होगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो इलेवन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की बात करें तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, फिर अगर थर्टीन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो करेक्ट होगा। ओके, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, फिर अगर फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। फिर अगर सेवनटीन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा क्या होगा, करेक्ट होगा।
ओके, फिर अगर 18 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 18 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर 19 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 19 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, फिर अगर 20 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 20 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर 21 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 21 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट होगा। फिर अगर 22 नंबर क्वेश्चन की बात करें 22 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर 23 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 23 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। फिर अगर 24 नंबर क्वेश्चन की बात करें 24 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर 25 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं तो 25 नंबर क्वेश्चन का भी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर 26 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 26 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 26 का ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर 27 नंबर क्वेश्चन की बात करें 27 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर 28 नंबर क्वेश्चन की बात करें 28 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। ठीक, फिर 29 नंबर क्वेश्चन की बात करें 29 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, देखिए मैं जल्दी जल्दी ऑप्शन पढ़ रहा हूँ। ठीक, अगर किसी क्वेश्चन पे आपको लगता है कि इसका ये ऑप्शन सही होना चाहिए तो आप प्लीज़ उसको एक बार कमेंट करिएगा, उसको मैं चेक कर लूँगा। ठीक, क्योंकि जल्दी जल्दी आंसर बता रहा हूँ, हो सकता है किसी क्वेश्चन का ऑप्शन गलत पढ़ जाऊँ जल्दी जल्दी बोलने के चक्कर में। ओके, तो कहीं भी अगर आपको डाउट हो तो उसको एक बार कमेंट कर दीजिएगा, मैं चेक कर लूँगा। ठीक, अब देखिए थर्टी नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, थर्टी नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, फिर अगर थर्टी वन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर थर्टी टू नंबर क्वेश्चन की बात करें, थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का जो सी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। फिर अगर थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन की बात करें, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। फिर अगर थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की बात करें, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। फिर अगर थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन की बात करें, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। और फिर अगर हम थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की बात करें तो थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, अब फिर अगर थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर थर्टी एट नंबर क्वेश्चन की बात करें, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, जो थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है ये थोड़ा डाउटफुल है, क्योंकि इसमें देखिए क्या है, ये सी एच टू लिखा हुआ है ना, यहाँ क्या होना चाहिए, सी एच थ्री होना चाहिए। ठीक, कार्बन का ऑक्टेट ही नहीं कंप्लीट है। ठीक, तो ये क्वेश्चन थोड़ा डाउटफुल क्वेश्चन है, इस वजह से मैं इसको छोड़ दे रहा हूँ। ओके, अब देखिए 39 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 39 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, जो ऑप्शन नंबर ए है या सी दोनों करेक्ट होना चाहिए, ठीक। ये 39 नंबर क्वेश्चन का ए या सी दोनों करेक्ट हो सकता है, ओके। तो ये चाहिए दोनों करेक्ट हो सकता है, क्लियर। अब देखिए 40 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 40 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। फिर 41 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 41 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। फिर 42 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 42 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगर 43 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 43 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। फिर 42 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 42 नंबर सॉरी 44 नंबर क्वेश्चन की बात करें, 43 का क्या होगा, ऑप्शन ए बताया ना करेक्ट होगा, 43 का ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ठीक। 44 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा, ओके। फिर 45 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 45 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। और फिर अगर 46 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो इसका क्या होगा, बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक। ये तो आसान क्वेश्चन था, ओके, क्लियर। अब फिर 47 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो इसका डी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। और 48 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, 48 का जो ए नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा आपका करेक्ट होगा, ओके। फिर अगर हम 49 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो इसका क्या होगा, 49 का सी नंबर ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा, ठीक। फिर 50 नंबर क्वेश्चन देखिए, 50 का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ओके, क्लियर। इस तरीके से हम लोग इस पूरे पेपर के आंसर की को देख लिए, ओके। Thank you for watching.